Ashwin और Jadeja का आया तूफान, ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों का टूटा गुमान। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना, ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज जितना हवा बांध रहे थे इस सीरीज में आने से पहले कि वो यहां पे आकर कोई भी वार्म अप मैच नहीं खेलेंगे, कोई भी प्रैक्टिस गेम नहीं खेलेंगे, वो ऑस्ट्रेलिया में ही अपना पिच बनवाकर उसी को तोड़कर प्रैक्टिस कर रहे हैं स्पिनरों के खिलाफ। और सारी की त, सारी तैयारी दिख गई कि कितने तैयारी के साथ ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज आए थे। जब पहली पारी में पूरी की पूरी ऑस्ट्रेलियाई टीम 177 रनों पे ऑल आउट हो गई, फिर जब दूसरी पारी में लगा कि पहले पारी की अपेक्षा दूसरे पारी में जरूर अच्छी बल्लेबाजी करेगी ऑस्ट्रेलियाई टीम, क्योंकि भारतीय बल्लेबाजों ने अपने पहले पारी में 400 रनों का विशालकाय स्कोर खड़ा कर दिया था। सबको लगा कि एक तरफ अगर बल्लेबाजी अच्छी हो जाती है तो दूसरे बल्लेबाज भी मोटिवेशन पाते हैं, लेकिन हुआ जस्ट उल्टा। थक कर चूर हो गए थे ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज फील्डिंग करते करते और आत्मसमर्पण कर दिया उन्होंने भारतीय गेंदबाजों के आगे। खासकर Ashwin ने जो जलवा बिखेरा अपने पहले ही ओवर से, वहां पे किसी भी कोई भी ऐसा बल्लेबाज नहीं दिखा, सिर्फ स्टीव स्मिथ को छोड़ दें जो कि Ashwin को पढ़ने में सफल लग रहा हो। सभी ने अपने विकेट Ashwin को आया राम गया राम के फंडा पे अपने विकेट देते गए Ashwin को, चाहे उस्मान ख्वाजा को देख लें, चाहे वार्नर को देख लें। वार्नर तो एक बार कैच भी उठाया हुआ था शुरू में ही, हालांकि कोहली ने उसको छोड़ दिया, फिर वहां पे फिर वार्नर को एलबीडब्ल्यू किया। मतलब कोई भी बल्लेबाज, जितने भी दिग्गज बल्लेबाज थे, जितना हवा बनाया जा रहा था कि मैट रेनशा Ashwin का काट निकालेंगे, ये निकालेंगे, वो निकालेंगे, कुछ नहीं हो पाया और पूरी की पूरी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजी क्रम फिसड्डी साबित हो गया और भारतीय गेंदबाजों ने अपना यहाँ पे लोहा मनवाया है। चाहे रविंद्र Jadeja को देख लो, चाहे अक्षर पटेल का जो थोड़ा बहुत स्पेल उन्होंने किया उतने में ही उन्होंने इंप्रेस किया, लाइन लेंथ मेंटेन करके रखा, अच्छी गेंदबाजी की। वहीं Ashwin ने तो फिर दिखाया कि वो किस तरीके से इंडियन टीम के अब लीजेंड बनते जा रहे हैं। आप रिटायर हो जाएंगे तो लीजेंड की कैटेगरी उनको पूरी मिल जाएगी, लेकिन अब भी वो धीरे-धीरे लीजेंड की कैटेगरी में पहुंच चुके हैं। इकतीस पांच विकेट हाल जो कि ले चुके हैं आर Ashwin, और उनके डेब्यू से अभी तक सबसे हाईएस्ट पांच विकेट हॉल लेने वाले बॉलर भी हैं। मतलब अब टोटल नहीं, अभी तक जब से Ashwin ने डेब्यू किया है तब से इंटरनेशनल Cricket में किसी ने सबसे ज्यादा फाइव विकेट हॉल लिया है तो वो है रविचंद्रन Ashwin, इकतीस फाइव विकेट हॉल। तो Ashwin ने पांच विकेट लिए, फिर Jadeja ने दो, तो दो मोहम्मद शमी ने लिए और एक विकेट अक्षर पटेल ने अपने नाम लिया। तो इस तरीके से जो भारत ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजी क्रम था वो पूरी तरीके से चकनाचूर हो गया और उनका जो घमंड था कि वो लोग काफी प्रैक्टिस करके आ रहे हैं और यहाँ पे उतनी अच्छी पिचेज नहीं दी जाती हैं प्रैक्टिस के दौरान, हम लोग पहले से प्रैक्टिस करके आ रहे हैं, सब मिथ टूट गया और जो उनका प्रैक्टिस था, जो उनका प्रिपरेशन था वो भी दिखा। अब ये देखना दिलचस्प रहेगा कि अगले मैचों में ये कैसी बल्लेबाजी करते हैं भारतीय स्पिनरों के खिलाफ। अगर हम इस मैच का स्कोर कार्ड पे नजर डालें तो भारतीय टीम ने इस मैच को एक इनिंग और 132 रन से अपने नाम किया है। वहीं अगर हम बात करें पहले इनिंग में तो 177 पे ऑस्ट्रेलिया ऑल आउट हो गई थी, तो पहले इनिंग में भारत ने 400 रनों का विशाल का स्कोर कार्ड स्कोर बोर्ड पे लगाया, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया टीम बत्तीस दशमलव तीन ओवर में इक्यानवे रनों पे ऑल आउट हो गई। तो ये ऑस्ट्रेलिया का सेकेंड लोएस्ट स्कोर था भारत के खिलाफ। इससे पहले वो मेलबर्न में इक्यासी रनों के स्कोर पे ऑल आउट हो गए थे और ये सेकेंड लोएस्ट स्कोर था इक्यानवे रनों का। लेकिन इस वाले इक्यानवे रनों की इनिंग है उसके स्कोर कार्ड पे अगर नजर डालें तो वहां पे आप देखोगे स्टीव स्मिथ हाईएस्ट स्कोरर थे, एक अकेले बैटर थे जो अंतिम तक टिके रहे और आउट भी नहीं हुए, हालांकि एक गेंद पे बोल्ड हुए थे जो कि नो बॉल साबित हो गई। फिर उसके बाद अगर हम बात करें स्टीव स्मिथ तो 25 रन बनाया इक्यावन गेंदों पे, फिर ख्वाजा ने 5 रन बनाया 9 गेंदों पे, वार्नर ने 10 रन, लबुसेन ने 17 रन, फिर उसके बाद रेंसा दो रन, हैंड्सकॉम छह रन, एलेक्स कैरी दस रन, कमिंस एक, टॉड मर्फी दो, लायन आठ, बोलैंड जीरो। तो ये एक फोन नंबर की तरह दिख रहा है कि सारे के बल्लेबाज किसी ने भी वहां क्रीज पे टिकने का प्रयास नहीं किया। और वहीं भारतीय बॉलिंग अटैक देखें तो Ashwin स्टार बॉलर रहे, 12 ओवर में तीन मेडन, सैंतीस रन, पांच विकेट। शमी ने चार दशमलव तीन ओवर में तेरह रन देकर दो विकेट, तो वहीं रविंद्र Jadeja ने 12 ओवर में चौंतीस रन देकर दो विकेट, अक्षर ने तीन ओवर में छह रन देकर एक विकेट। सारे गेंदबाजों ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, चाहे हम अक्षर की बात करें, चाहे Jadeja की बात करें, चाहे Ashwin की बात करें, सबने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया। और यहाँ पे दे, देखने को भी मिला कि ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज किसी भी भारतीय स्पिनर को पढ़ने में असमर्थ दिखा। अब ये देखना दिलचस्प रहेगा कि दूसरे टेस्ट मैच में वो कैसा प्रदर्शन करते हैं। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।